नमस्कार आप सभी का स्वागत है भाग्यम मैं मैं हूँ पंडी चंद्रिशेकर शर्मा दर्शे को सबसे पहले हम समझते हैं आज की दिन की पंचांग को जिससे हम आज की दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सके जान सके आज दिनांके 10 जनवरी सन 2024 विक्रम समद 2080 चल रहा है पोश मास है कृष्ण पक्ष है हमन्त रितु है तिथी आज की चतुर दशी है और आज का वार है बुद्वार आज के नक्षत्र की बात करें तो मूल नक्षत्र शाम 7 बच के 40 मिनट तक है आगे पूरवा शाड़ा नक्षत रहेगा योग ध्रुव है पुरे दिन और पुर 20 मिनट तक आगे शकुन करण रहेगा शाम 8 बच के 13 मिनट तक उसके बाद में नाग करण है सुर्योदे का समय दर्श को सुबह 7 बच के 17 मिनट का था और सुर्यास्त का समय शाम 5 बच के 40 मिनट का है आज का राहो का दौपेर 12 से डेड़ बजे की बीच रहेगा इसमें पू पैर 12 बच के 13 मिनट और 12 बच के 55 मिनट आज का दिशा शूल दर्श को उत्तर दिशा में तो पहले कोशिश तो यही रहे कि उत्तर दिशा की यात्रा को आप टाल दें लेकिन जाना बहुत ज़रूर है अनिवार यात्रा है तो परिहार करें परिहार इस प्रकार होगा कि दाने खाएंगे और पांच किदम पीछे चलेंगे और इस पूरी प्रक्रिया के दोरान अपने हिर्दे में अपने इश्ट का ध्यान करेंगे उन्हें अपने साथ मानेंगे उनसे प्राथना करेंगे और फिर इस दिशा की यात्रा करेंगे ऐसा करेंगे यात्रा बहुत अच् सबसे पहले बात करतें मेश राशी की मेश राशी वाले स्वास्तलाब करेंगे हुगा भाग्योदे व्रश राशी वाले लापरवाई से बचें मिथुन राशी वालों को पार्टनर से होगा लाब वहीं करक राशी वालों को पैसे के लेंदेन से बचना चाहिए आज और सिंग राशी वाले सम्मान प्राप्त कर सकते हैं वहीं कन्या राशी वाले ध्यान रखें कि अवसाद आप पर हावी न हो जाएं तोला राशी वालों को मिलेगा अच्छा समर्थन को यह था आज का पंचान जिसके समुचित ज्यान से आप अपने पूरे दिन को सूजबूत से समझदारी से मैनेज करेंगे सही समय का पूरा-पूरा सदूपयोग करेंगे और गलत समय पर कोई बड़ा कदम उठाने से बच जाएंगे अब करते हैं आज के दिन की ज्यान च करने को प्राप्त होता है तब के अर्थ आयू अवस्ता परिस्तिति और कर्म के अनुसार अलग लग होगा करते हैं जैसे कि स्टुडेंट्स यानि चात्र जीवन का जो तप है वो अध्यन में मन लगाना है अपने इंद्रियों पर नियंत्रन रखना है तो वहीं कर्म शील की छात्र और को शृष्य को कुंदन बना दे और तब भाये भी होता है और आंत्रिक भी होता है पद्यात्रः वॉरत उपवास जब इत्यादी तप ही है वहीं इस तप्से सब कुछ संभव भी है सब कुछ तप से प्रांटμέर भी हो जाता है यहां तक कि राज आश्वर ये इस सम्मंद में शाष्त्र प्रकार कहते हैं कि यददूरम यद दुराराध्यम यचच दूरे विवस्तितम ततloo तपॉही दुरत्य क्रमम यदि जो दूर है कष्ट साध्य है और दूर रहा हुआ है वो सब कुछ तप से साध्य है प्राप्त करने योग्य है तो इसलिए तप अवश्य करें जीवन में सुधार निश्यत रूपस आएगा। इसलिए हमारे सनातन धर्म में इतने वरतों का प्रावधान है, इतनी सारे जपों का प्रावधान है। इसलिए किया जाता है, ताकि उस प्रकार से हम एक तप में लगे रहें। और दीरे दीरे हमारे जो पाप करमें वो कड़ते रहें और पुन्य करम संचित होते रहें तो दर्शे को ये थी आज की ज्यान चर्चा अब बात करते हैं उन्विसस टुपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समश्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से आपको करके देते हैं और जिने करके असफलता को बहुत पीछे छोड़ते वे सफलता की और आप द्रड़ता से तेजगती से अग्रसर होते हैं सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिन जननंदिन है आज आप सबी लोग लक्षमी डानायन मंदिर अवश्य जाएं और एक ध्वजा अर्पित करें गुलाब की माला लक्ष्मी माता को और पीले पुश्पो की माला श्री हरी के लिए अर्पित करें फिर श्री सुक्त के सौलह पाठ और विश्नु सहस्त्र नाम का एक पाठ करें इसके बाद शाम के वक्त गणेश जी के मंदिर में यदि आप सवा 5 किलो पुरशाद बाढ़ देते हैं और फिर उसको चोटे-चोटे निर्धन बच्चों के अंदर उसको बाढ़ते हैं तो आने वाला वर्ष बहुती सुन्दर और योग कारग बितेगा आपका इसमें कोई संदेने ऐसी दर्शे को जिन विवायोग्य लड़कों को उचित रिष्टे नहीं आ रहे हो या फिर अनावश्यक विलंभ हो रहे हो तो वो सब भगवान श्रीक्रिष्ण की विसस्ट साधना आरंब कर सकते हैं और समश्या से बाहर आ सकते हैं इसके लिए नित्य भगवान अर फिर नित्य 20 मिनिट बिना गीने इसमंत्र का जाप आपको करणा आए धेरे पूर्वा किस मंत्र को नित्य 20 मिनट ध्यान लगा के करते रहेंगे पांचे मीने बीतेंगे योग गितम जीवन साथी की प्राप्ति निश्चित रूप से होगी भगवान श्रीकृष्ण की कृपास है इसी प्रकार से जिन कन्याओं को योग की रिष्टे नहीं आ रहे मंत्र जाप करना है वो ध्यान से समझेगा छूटा मंत्र है लेकिन सठीक कारे करता है मंत्र इस प्रकार है क्लीम रिषी के शाए नम है क्लीम रिषी के शाए नम है ऐसी दर्शे को जिन दंपति के वैवाईक जीवन सहीनी चल रहे हों लड़ाई जगडे बेवजे के मन है कि स्तती पहले चेक करवाएं और उन से संबंदित अगर कोई दोश है तो उसका उपाय करें साथ ही साथ जन्म पत्रिकाओं के सब्तम भाव यानि विवा भाव का दोश का भी पहले इलाज हो इसके अलावा दोनों पति पतनी एक छोटा सा उपाय भी करें इसके लिए करन गनेश जी और श्रीक्रिष्न का पंचोब चार से पूजन करें और फिर साथ में बैठकर आदा घंटा बिना गिने इस मंत्र का जब करें ध्यान लगाते हैं कुछ दिन करेंगे सारे दोश मिढ़ जाएंगे दमपती में आपस में प्रेम और सम्मान की स्तापना निश्चत मंत्र जाप करना वो इस प्रकाहर द्यान से समझेगा बात करते हैं आपके सवालों में आज हमारे पास जनम पत्रीक आईए हमारे दर्शक राजीव जी की 28 जुलाई 1980 का जनम है शाम 8 बच के 10 मिनट कोटा कार्य बहुत अटकते हैं उपाए बताइए इनका प्रशन है देखिए राजियो जी आपका कुमलगन है मकर राशी है कार्य अटकने की पीछे बहुत बड़ा कारण है आपकी जनुम पत्रिका में सूर्य ग्रेंड भी है और च कार्य अटकना बंद हो जाएंगे इसके अलावा मंगल और शनिवार यानि मंगलवार शनिवार को किशकिंदा कांड के पाथ हनुमान जी के सामन करना शुरू कर दीजिए आज की दूसरी पत्रिका ही है हमारी दर्शक श्रेष्टा जी की 25 मार्च सन 2004 का जनम है शाम 5 बच के पांच मिनट टॉंक प्रशन क्या है लव मेरिज और अरेंजड देखिए श्रेष्टा जी सिंग लगन और व्रश राशी की जनम पत्रिका आपकी लगनेश सूर्य सब्तमेश शनी और गुरू की स्तिती ये दर्शा रही है कि आपकी अरेंजड मेरिज ही होगी वेवाइक ज संतान योग का बताइए इनका प्रशन है शिवम जी आपका सिंग लगन है व्रश राशी है लगनेश सूर्य का उच्च राशी महोना और लगन में गुरू की उपस्तिती दर्शारी कि आपके संतान योग निश्चित रूप से है लेकिन पंचम भाव में राहू होना इसमे और एक अच्छा सा पुकराच पहन लीजिए आपके संतान योग है वो है संद 2026-27 में तो ये थी आज की जोतिश मंत्रणा दर्श को आप भी अपने जन्म पत्रिका की डिटेल्स और प्रशन दिये गए नंबर से वाट्स अप करके हमसे प्रामर्स ले सकते हैं जिसका की इ तूट शद्धा से करके आप पूरा-पूरा लाब उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा जो सत्संग हमने किया इस अपने जीवन में उता रहेंगे धीरे-धीरे आपका जीवन शिव में सक्त्य में और आनन्द में होता जाएगा मैं वहादेव से प्रास्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताएव उपाय करें तो आपके कश्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामनापूर्ती निश्यत रूप से हो कारिक्रम में बने रहने के लिए बहुत-बहुत साथ वाद भगवति आप सब का कल्यान करे जया आदिशक्ति